हेलो स्टूडेंट्स, हमने पिछले वीडियो में अभ्यास दो पाठ नाटक में नाटक और व्याकरण की दृष्टि से जो हमने पढ़ा था अनुस्वार एवं अनुनासिक हमने पढ़ा था और उसके नियम हमने जाने थे। तो एक बार हम उन नियमों को जान लेते हैं फटाफट। यदि किसी हमने पिछले वीडियो में जो पढ़ा था तो वो नियम याद रहने चाहिए। यदि किसी पंचम वर्ण के बाद उसी के वर्ग का कोई अन्य वर्ण आए तो उस वर्ण के स्थान पर हम क्या कहते हैं? उसी के वर्ग का यदि कोई अन्य है पंचम वर्ण के बाद वाला तो वहाँ पर अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। दूसरा नियम हमने पढ़ा था, यदि किसी पंचम वर्ण के बाद उसी के वर्ग सॉरी, यदि एक ही पंचम वर्ण एक साथ दो बार आ जाए तो वहाँ पर अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता है। और तीसरा नियम हमने पढ़ा था, यदि पंचम वर्ण के बाद किसी अन्य वर्ग का कोई वर्ण आए तो पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसी वर्ग का होना चाहिए, अन्य नहीं। अगला हमने नियम पढ़ा था कि किसी भी वर्ण को बोलते समय जब हवा मुंह एवं नाक से एक साथ बाहर निकले तो उस वर्ण के ऊपर अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। और साथ ही साथ यदि किसी वर्ण को बोलते समय हवा मुंह एवं नाक से एक साथ बाहर निकले और उस वर्ण की शिरोरेखा यानी लाइन के ऊपर कोई मात्रा है, शिरोरेखा के ऊपर कोई मात्रा है, तो वहाँ अनुस्वार चिन्ह का अनुनासिक चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग हो जाएगा, क्योंकि मात्रा के साथ कभी भी ओ ए की मात्रा के साथ कभी भी चंद्र बिंदु नहीं लगता है। भले ही आवाज़ हमारी नाक और मुंह से आ रही है तो अकॉर्डिंग टू रूल या नियम के अनुसार वहाँ चंद्र बिंदु लगना चाहिए, लेकिन मात्रा होने के कारण हम चंद्र बिंदु के स्थान पर केवल अनुस्वार यानी बिंदु का प्रयोग करते हैं। तो ये कुछ नियम थे जो हमने पिछले वीडियो में पढ़े थे। तो यहाँ तक हमने कर लिया था। और साथ ही साथ प्रश्न छः, नीचे दिए गए शब्दों में पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग करते हुए शब्दों को दोबारा लिखिए। तो ये तो आसान है ना, मंदिर तो कहाँ पे होगा, म के ऊपर अनुस्वार लग जाएगा, पंचम वर्ण हट जाएगा। कंगन में क के ऊपर लगेगा और ये पंचम वर्ण हट जाएगा। पंचम में भी ये इस पंचम वर्ण के यानी प के ऊपर अनुस्वार लगेगा और ये अगला वाला वर्ण हट जाएगा, आधा वाला।
संबंध के ऊपर क्या होगा? स के ऊपर भी अनुस्वार आएगा, ब के ऊपर भी अनुस्वार आएगा। मंच में म के ऊपर, ठंडा में ठ के ऊपर, और ये सारे पंचम वर्ण जो है वो नहीं लगेंगे, ठीक है? तो ये आपने करना है। प्रश्न सात, नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं। जिन शब्दों में पंचम वर्णों के स्थान पर अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है, जहाँ पे अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा उनके सामने हाँ लिखिए, और जिन शब्दों में अनुस्वार चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाएगा उनके सामने नहीं लिखिए। हाँ अथवा नहीं का कारण भी लिखिए। अब कारण बताओगे तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए क बसंत लिखा है तो बिल्कुल लग जाएगा, स के ऊपर हमारा बिंदु लग जाएगा ना अनुस्वार, क्योंकि इस पंचम वर्ण के बाद जो अगला वाला वर्ण है त, वो उसी वर्ग का है। तो हमने हाँ लिख दिया। कारण क्या लिखा? न पंचम वर्ण के बाद उसी के वर्ग का त वर्ण आया है, ठीक है। अब मंडी लिखा है, ठीक है, ट ठ ड ढ न, तो बिल्कुल है, यहाँ पे भी म के ऊपर हम अनुस्वार लगा सकते हैं। तो यहाँ पे भी क्या लिखेंगे? हाँ लिखेंगे। और यहाँ कारण क्या लिखेंगे कि ण पंचम वर्ण के बाद उसी के वर्ग का ड वर्ण आया है, ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। अगला क्या है? अन्न। देखो दो बार पंचम वर्ण आ जाए तो अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? नहीं। कारण क्या है? पंचम न पंचम वर्ण के बाद दोबारा न पंचम वर्ण आया है, ठीक है। और जैसे बंदर, तो यहाँ तो हाँ ब के ऊपर बिंदु लग जाएगा तो अनुस्वार लग जाएगा यहाँ पे, क्योंकि न के बाद द उसी वर्ग का है। तो कारण क्या लिखेंगे? न पंचम वर्ण के बाद वाला वर्ण उसी वर्ग का है, ठीक है। जन्म, तो यहाँ पर नहीं लगेगा क्योंकि न भी पंचम वर्ण है, म भी पंचम वर्ण है, तो यहाँ क्या लिखेंगे? नहीं। कारण क्या लिखेंगे कि न के बाद म अन्य वर्ग का पंचम वर्ण आया है। संबोधन, बिल्कुल हाँ होगा क्योंकि स के ऊपर अनुस्वार लग जाएगा, क्योंकि म के बाद ब उसी वर्ग का है, है ना। तो कारण क्या लिखेंगे? म पंचम वर्ण के बाद वाला वर्ण जो है उसी वर्ग का है, ठीक है? तो ये आपके हो गए कि अब आप समझ गए होंगे कि कहाँ पर अनुस्वार लगेगा और कहाँ नहीं। तो ये देखिए अंतिम रह गया था सम्मान, तो यहाँ पे अनुस्वार नहीं लगेगा क्योंकि दो बार पंचम वर्ण आ गया है। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? नहीं, कारण म या दो बार पंचम वर्ण आने के कारण यहाँ पर अनुस्वार नहीं लगेगा। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि म पंचम वर्ण के बाद दोबारा म पंचम वर्ण आया है, ठीक है, या दो बार पंचम वर्ण का प्रयोग हुआ है इसलिए नहीं। चलिए प्रश्न आठ देखिए। उदाहरण के अनुसार नीचे दिए गए शब्दों में अनुस्वार अथवा अनुनासिक चिन्ह लगाकर नए शब्द लिखिए, ठीक है। तो चौक, देखिए यहाँ पे उदाहरण बनाए, गदा गंदा, चौक तो यहाँ क्या बन जाएगा? चौंक, है ना। आधी आंधी, क्योंकि देखिए जहाँ पर अनुनासिक लगना है अनुनासिक लगाएंगे, जहाँ अनुस्वार लगेगा अनुस्वार लगाएंगे। घटा घंटा, यहाँ पर अनुस्वार लगेगा घ के ऊपर, यहाँ अनुनासिक चंद्र बिंदु आएगा आ के ऊपर, चौंक में यहाँ पर बिंदु लगेगा, लेकिन आवाज़ अनुनासिक की है, लेकिन मात्रा होने के कारण शिरोरेखा के ऊपर मात्रा है इसलिए यहाँ बिंदु लगेगा। सास का क्या बन जाएगा? सांस, है ना, तो यहाँ पे भी चंद्र बिंदु। बाधा बांधा, तो यहाँ भी चंद्र बिंदु। गोद गोंद, यहाँ पर मात्रा के साथ बिंदु लग जाएगा। अब आपने क्या करना है प्रश्नों में अनुस्वार अथवा अनुनासिक के प्रयोग से शब्दों के अर्थ में आए अंतर को वाक्य प्रयोग द्वारा स्पष्ट कीजिए। अब आपने यहाँ पर ऐसे वाक्य बनाने हैं कि शब्दों का अर्थ पता चल जाए। जैसे गदा, मोहन ने एक गदा खरीदी। गंदा, बच्चों ने सारा घर गंदा कर दिया। तो ऐसे ही बाधा, बाधा यानी मुसीबत, मुश्किल। बांधा है ना, रस्सी से बांध देना। तो आप अपने स्वयं वाक्य बना सकते हैं। गोद, ठीक है, गोद में बैठना, माँ की गोद किसे अच्छी नहीं लगती। गोंद, ठीक है, तो आप लिख सकते हैं मैंने अपनी फटी हुई किताब को गोंद से चिपका दी है। कुछ और भी, ये तो मैंने कहा है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, सही होना चाहिए। नीचे दिए गए वाक्यों को है, हैं अथवा हो शब्द का प्रयोग करते हुए पूरा कीजिए। अच्छा देखिए, तुम कहाँ जा रहे हो? मोहन की माताजी आई हैं।
शीला कक्षा में हमेशा प्रथम आती है। जो मंच पर आकर घबरा जाते हैं, उनका साहस बढ़ाना चाहिए। मीना का भाई उसके लिए खिलौने लाया है। आओ दोहराएँ। तो दोहराना तो स्वयं होता है क्योंकि ये तो रिपीटेशन वर्क होता है, ठीक है। तो नीचे दिए गए शब्दों के बहुवचन रूप तो स्वयं लिखेंगे पट्टी, क्या आ जाएगा? पट्टियाँ। पर क्या ध्यान रखना है? बड़ी की मात्रा छोटी हो जाएगी, या के ऊपर चंद्र बिंदु आएगा। पक्षी ने, पक्षियों ने, चित्र की, चित्रों की, मोहल्ला तो यहाँ आ जाएगा मोहल्ले, मित्र से, मित्रों से, कठिनाई, कठिनाइयाँ, है ना? यहाँ पे ये बड़ी नहीं लगेगी, कठिनाइयाँ हो जाएगा। नीचे दिए गए मुहावरों के अर्थ छांट कर लिखिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो वाक्यों में प्रयोग आप स्वयं करेंगे, है ना? और मुहावरों के अर्थ साथ साथ में हम पढ़ लेते हैं। दांत पीसना, बताइए तो इसमें से क्या होगा? दांत पीसना मतलब गुस्सा करना, मुँह की खाना, मुँह की खाना, हार जाना। लेकिन जो आपने वाक्य बनाने हैं वो मुहावरों के होने चाहिए, उसके अर्थ के नहीं। मतलब हार जाना नहीं लिखना है, ठीक है? तो मुँह की खाना ऐसे बनाना है, जो भी आप कहेंगे मुँह की खाना मतलब यहाँ पर हार जाना होगा, वो आप ब्रैकेट में लिखेंगे या यहाँ पे अर्थ लिख लेंगे, यहाँ आप वाक्य बना लेंगे, ठीक है? कि आज अम, अम, भारत पाकिस्तान के खेल में पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी, ठीक है, यानी वो हार गया। अक्ल का दुश्मन, अक्ल का दुश्मन यानी मूर्ख होना, है ना, इसे कुछ समझ में नहीं आता। आँखें खुलना, वास्तविकता का पता लगना। तो ये मुहावरों के अर्थ बताए। कोल्हू का बैल, परिश्रम करना, नाक में दम करना। नाक में दम करना क्या मतलब होता है? बहुत तंग करना, नाक में दम करना, तंग करना। जैसे आजकल आप लोगों ने नाक में दम कर रखा होगा ना, घर में बैठे बैठे बच्चों ने नाक में दम कर दिया है, तो ये सेंटेंस बन गया। ऐसे आप स्वयं बनाएंगे, ठीक है। और इस काम को पेंसिल से करेंगे और साथ ही साथ अगला और अंतिम ये प्रश्न है इस अभ्यास का। आओ लिखें। मान लीजिए कि राकेश, मोहन, सोहन और श्याम आपके सहपाठी हैं और वे विद्यालय में एक नाटक करते हैं। मतलब आपने ये मान के चलना है कि वो आपके दोस्त हैं अब, है ना? राकेश, मोहन, सोहन और श्याम, और वे विद्यालय में नाटक करते हैं। नाटक में राकेश, मोहन, सोहन और श्याम अपने अपने संवाद भूल जाते हैं। फिर नाटक में जो कुछ होता है उसके बारे में बताते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए। तो ये मित्र को पत्र और सगे संबंधियों को जो पत्र लिखते हैं तो वो कौन सा पत्र होता है? वैसे हमारे पत्र कितने प्रकार के हैं? मुख्यतः वैसे हम दो प्रकार कहते हैं कि मुख्यतः दो प्रकार, है ना? वैसे तो और भी हैं, लेकिन मुख्यतः हम औपचारिक और अनौपचारिक कहते हैं। तो औपचारिक पत्र हमारे ऑफिशियल लेटर्स होते हैं, ठीक है, जो हम स्कूल को लिख रहे हैं या फिर आप नगर निगम अधिकारी को लिख रहे हैं या म्यूनिसिपल कमेटी को लिखते हैं, है ना, तो वो हमारे कौन से हो जाते हैं? औपचारिक यानी ऑफिशियल लेटर। तो औपचारिक पत्र में हम क्या करते हैं, यहाँ पर पता किसका होता है? जिसको हम पत्र लिख रहे हैं। जैसे स्वास्थ्य अधिकारी को लिख रहे हैं तो उसका पता, और अगर अगर नगर निगम अधिकारी को लिख रहे हैं तो उसका पता, अगर हम स्कूल के प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो प्रिंसिपल का पता, है ना, स्कूल का पता हम लिखते हैं। लेकिन यदि आपने पत्र सगे संबंधियों और मित्रों को लिखना है तो किसका पता आएगा यहाँ पर? यहाँ पर आप लिखते हैं अपना पता, यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, और फिर यहाँ पर संबोधन करेंगे, यहाँ पर पता लिख देते हैं, कई परीक्षा भवन और यही लिख देते हैं, जो मर्जी आप लिख सकते हैं, छात्रावास भी लिख सकते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप, क्योंकि मित्र को आप अपने मित्र को पत्र लिखना है ना कि क्या क्या हुआ था, एक नाटक खेला और आपके मित्र थे, तो आप वो कहानी लिख सकते हैं सारी। तो फिर आप सस्नेह प्यार लिखेंगे और फिर उसके बाद कि मैं यहाँ कुशल मंगल हूँ और आपकी कुशलता की कामना करता हूँ और हमारे विद्यालय में मेरे कुछ सहपाठी हैं जिन्होंने विद्यालय में नाटक किया, है ना, और मैंने उनको नाटक अच्छी तरह समझा दिया, जैसे राकेश ने समझाया था ना अपने मित्रों को, लेकिन आपको क्या डर था, तो वो सारी बात आप अपने मित्र को लिखेंगे, ठीक है। तो ये पत्र लिखते हुए फिर पूरा कि मैंने उनको समझाया, लेकिन शाम अपना संवाद भूल गया, मैंने उसको बताने, कोई कुछ भी लिखिए, अब आप अपने हिसाब से कहानी बना सकते हैं। और वो संवाद भूल गया और फिर मैंने उसको बताने का प्रयत्न किया पर उसने गलत बोल दिया, फिर वो आ, सारे आपस में लड़ने लगे और फिर मैंने जाकर जो है नाटक को संभाला और लोगों को लगा कि नाटक ही ऐसा था। तो और उन्होंने बहुत प्रशंसा की मेरे नाटक की, ठीक है। तो इस तरह से लिखकर और शेष बाद में और अपने नाम लिखकर तुम्हारा प्रिय मित्र, है ना, अपना नाम लिखकर और पत्र समाप्त कर दे। तो ये पत्र आप स्वयं लिखेंगे अपने शब्दों में और सही ढंग से इस अभ्यास को पूरा करेंगे, ठीक है। फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।